सुप्रभात बच्चों, ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। मैं आपके समक्ष हिंदी साहित्य बुक अध्याय संख्या पंद्रह और इस अध्याय का नाम है आओ पेड़ लगाएँ। पर्यावरण ज्ञान, प्रतिध्वनि, पर्यावरण की रक्षा भविष्य का सुरक्षा कवच है। अगर हम लोग पर्यावरण की रक्षा करते हैं तो अपने भविष्य का सुरक्षा कवच करते हैं, सुरक्षा कवच बनाते हैं। पर्यावरण भविष्य का सुरक्षा कवच है। पंकज और मनीष का आज स्कूल में अंतिम दिन था। कल से स्कूल में गर्मियों की छुट्टियाँ हो रही थी। कल से स्कूल में गर्मियों की छुट्टियाँ हो रही थी। अध्यापिका ने छुट्टियों का गृह कार्य देने के बाद इस काम के अलावा तुम लोग छुट्टियों में क्या करोगे? अध्यापिका ने छुट्टियों का गृह कार्य देने के बाद बच्चों से पूछा, इस काम के अलावा तुम लोग छुट्टियों में क्या करोगे? अंकुर ने तुरंत उत्तर दिया, मैडम, मैं तो क्रिकेट खेलूँगा। मोनू अपनी सीट से उठकर बोला, मैं तो तैराकी सीखूँगा। अब बारी आई पंकज की। उसने बिना सोचे समझे कह दिया, मैं तो पेड़ लगाऊँगा। पंकज ने क्या कह दिया बिना सोचे समझे? बिना सोचे समझे कह दिया, मैं तो पेड़ लगाऊँगा। क्या लगाऊँगा? पेड़ लगाऊँगा। अध्यापिका ने खुश होकर कहा, बहुत अच्छा पंकज, तुम बहुत अच्छा काम करने जा रहे हो।
बताओ इस, उसके इस काम में, अध्यापिका ने पूछा, बताओ उसके इस काम में उसकी मदद कौन करेगा? पंकज जो पेड़ लगाने जा रहा है, उसे मदद कौन करेगा इस काम में? मनीष ने अपना हाथ ऊपर उठा दिया। अध्यापिका ने दोनों की खूब प्रशंसा की और कहा, छुट्टियाँ समाप्त होने पर हम सब देखने जाएँगे कि पंकज और मनीष ने कितने पेड़ लगाए हैं। अध्यापिका ने क्या कहा? छुट्टियाँ समाप्त होने पर हम सब देखने जाएँगे कि पंकज और मनीष ने कितने पेड़ लगाए हैं। पंकज और मनीष को अपनी तारीफ़ सुनकर बहुत अच्छा लगा। जब अध्यापिका पंकज और मनीष की तारीफ़ की तो मनीष और पंकज को बहुत अच्छा लगा, परंतु कक्षा के दूसरे विद्यार्थी उन दोनों को ईर्ष्या से देख रहे थे। क्यों ईर्ष्या से देख रहे थे? क्योंकि अध्यापिका पंकज और मनीष की तारीफ़ कर रहे थे। घर लौटते समय पंकज ने मनीष से पूछा, यार कहने को तो हमने कह दिया, पर हम पेड़ लगाएँगे कैसे? पंकज ने लापरवाही से उत्तर दिया। पंकज ने लापरवाही से उत्तर दिया, पेड़ लगाना कोई बड़ा काम नहीं है, कर लेंगे। पंकज और मनीष प्रतिदिन सुबह घर से निकल जाते, पूरा दिन खेलते रहते, खूब मस्ती करते, शाम को नदी में तैरते और घर लौटकर खा पी कर सो जाते। पंकज और मनीष पूरा दिन क्या करते? खेलते रहते, खूब मस्ती करते, शाम को नदी में तैरते और घर लौटकर खा पी कर सो जाते। यही सब करते करते छुट्टियाँ कब खत्म हो गई पता ही नहीं चला। अब स्कूल खोलने में केवल एक सप्ताह बचा था।
पंकज की मम्मी ने याद दिलाया, अब तक तुमने खूब मस्ती कर ली, अब स्कूल का होमवर्क कर लो। अब दोनों दोस्तों को बस्ता याद आया। जब केवल एक सप्ताह बचा था स्कूल खोलने में, तब दोनों दोस्तों को बस्ता याद आया। दोनों सुबह जल्दी जल्दी होमवर्क करके खेलने निकल जाते। घर लौटते समय वे सोचते, ये छुट्टियाँ इतनी जल्दी क्यों ख़त्म हो जाती है। पंकज की मम्मी उसे नई यूनिफॉर्म दिलवाने के लिए बाजार ले गई। वहाँ पंकज की मुलाकात अपनी अध्यापिका से हो गई। अध्यापिका ने कहा, पंकज, हम स्कूल खुलते ही तुम्हारे लगाए पेड़ देखने आएँगे। पंकज हक्का बक्का रह गया। पेड़ तो उसने अभी तक लगाए ही नहीं थे। उसे पेड़ लगाना आता भी नहीं था। वह दौड़ते दौड़ते मनीष के घर गया और अध्यापिका द्वारा कही बात उसे बताई। मनीष कुछ सोचकर बोला, मेरे दादाजी के पास बहुत ज़मीन है। उन्होंने बहुत पेड़ लगाए हैं। उन्हीं से पूछते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। दोनों दादाजी के पास पहुँचे। उन्होंने अपनी ज़मीन में नीम, आम और जामुन के पेड़ लगा रखे थे। मनीष की नज़र एक नीम के पेड़ पर पड़ी। उसने तुरंत पूछा, दादाजी, क्या यह पेड़, क्या यह पेड़ आप हमें दे सकते हैं? एक नीम के पेड़ को देखकर क्या बोला, दादाजी, क्या यह पेड़ आप हमें दे सकते हैं? दादाजी हंसने लगे, पेड़ कोई कार थोड़ी ही है जिसे तुम आज यहाँ, कल वहाँ और फिर कहीं और लगा सकते हो। यह पेड़ तो बीस साल पुराना है। पंकज ने धीरे से पूछा, तो फिर हम आज पेड़ लगाएँगे तो वह इतना बड़ा बहुत सालों बाद होगा?
पंकज ने क्या पूछा? तो फिर हम आज पेड़ लगाएँगे तो वह इतना बड़ा बहुत सालों बाद होगा। दादा दादाजी ने समझाया। दादाजी ने समझाया, एक पेड़ को बड़ा होने में कई साल लगते हैं। पर तुम यह सब क्यों पूछ रहे हो? मनीष ने उन्हें पूरी बात बता दी। सुनकर दादाजी भी गंभीर हो गए। उन्होंने कुछ सोचकर कहा, तुम दोनों कल सुबह छह बजे यहाँ आ जाना मेरे पास। कुछ बीज और पौधे हैं, कल सुबह पौधे लगाएँगे। पूरी रात वे दोनों सो नहीं पाए। सुबह सुबह वे दोनों दौड़ते हुए दादाजी के खेत में पहुँच गए। दादाजी के कहने पर दोनों ने ज़मीन की गुड़ाई की, खाद डाली, पानी से मिट्टी को भुड़भुड़ा किया और उसमें बीज डाला। पेड़ लगाने से पहले क्या करते हैं? ज़मीन की गुड़ाई करते हैं, खाद डालते हैं और पानी से मिट्टी को भुरभुरा करते हैं। फिर उसमें बीज डालते हैं। फिर कुछ पौधे लगाए। इस काम में उन दोनों को बहुत आनंद आया। अगले दिन स्कूल खुल गया। अध्यापिका ने उन दोनों के पेड़ देखने की इच्छा प्रकट की। अध्यापिका ने उन दोनों के पेड़, जो पेड़ वो लगाए थे पंकज और मनीष ने, उन दोनों के पेड़ देखने की इच्छा प्रकट की। पंकज ने दादाजी के खेत के नीम के पेड़ की ओर उंगली करके कहा, वह देखिए। अध्यापिका ने आश्चर्य से पूछा, क्या यह पेड़ तुमने लगाया है? ये तो बहुत पुराना है। दादाजी भी ने बात संभालते हुए कहा, दादाजी ने बात संभालते हुए कहा, इन दोनों ने नीम के ही पेड़ लगाए हैं। चलिए आपको दिखाता हूँ। दादाजी ने अध्यापिका और दूसरे बच्चों को खेत दिखाया। दादाजी ने क्या दिखाया? अध्यापिका और दूसरे बच्चे को खेत दिखाया। उन्होंने पंकज और मनीष की तारीफ़ करते हुए कहा, इन दोनों ने बहुत मेहनत से बीज बोए हैं।
और मुझसे वादा किया है कि हर रविवार को आकर खेत में काम करेंगे। दादाजी ने क्या किया? पंकज और मनीष की तारीफ़ करते हुए क्या कहा? इन दोनों ने बहुत मेहनत से बीज बोए हैं। और मुझसे यह वादा भी किया है, और मुझसे यह वादा भी किया है कि वे हर रविवार को आकर खेत में काम करेंगे। अध्यापिका और सभी बच्चे बोले, हर रविवार को ये दोनों ही नहीं, हम सभी आएँगे, तभी तो चारों ओर हरियाली होगी। अगर हम सभी मिलकर एक एक पेड़ लगाएँगे, तभी तो चारों तरफ़ हरियाली होगी, तभी तो हमारे जीवन का सुरक्षा कवच बनेगा और तभी सबको ताजी हवा मिलेगी। अध्यापिका ने क्या कहा? हर रविवार को ये दोनों ही नहीं, हम सभी आएँगे, तभी तो चारों ओर हरियाली होगी, सबको ताज़ा हवा मिलेगा। जीवन मूल्य, हमें अपने आसपास के पर्यावरण को हरा भरा व स्वच्छ रखना चाहिए। बच्चों, हम एक एक पेड़ सभी मिलकर लगाएँगे तो चारों तरफ़ हरियाली ही हरियाली होगी और हमें स्वच्छ हवा मिलेगा। हमें अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ करना चाहिए, स्वच्छ रखना चाहिए। इसके लिए हमें अपने आसपास के पर्यावरण को हरा भरा रखना चाहिए। शब्दार्थ, तुरंत, फौरन, ईर्ष्या, जलन। हमें किसी से भी ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए। प्रशंसा, तारीफ, खत्म, समाप्त, आश्चर्य, हैरानी, मुलाकात, भेंट। स्टूडेंट्स, आज का होमवर्क है, आओ पेड़ लगाएँ। इस पाठ को अच्छी तरीके से पढ़ें एवं उनके प्रश्न के उत्तर लिखने का अभ्यास करें। Thank you.